दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह खबरें कवर करते हैं, महत्वपूर्ण वाली, और विश्लेषण होता है मजेदार, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि कच्चा तेल भाई साहब टूट गया है, सत्तर डॉलर पर बैरल के लेवल पे आ गया है भाई साहब। अमेरिका की एनर्जी सिक्योरिटी की रिपोर्ट आई है भारत को लेकर। Punjab का घटनाक्रम है भाई साहब, नया अनफोल्ड हो रहा है। पाकिस्तान को भैया सऊदी अरब ने धोखा दे दिया है, तो भाई साहब जो Indian Railways का है वो एक्सपोर्ट की चर्चा करेंगे, बहुत धमाकेदार एक्सपोर्ट हो चालू हुआ है। आरबीआई तो भाई साहब बहुत ज्यादा गुस्सा में आ गया है। Shaktikanta Das आमतौर पर शांत रहते हैं, लेकिन इस बार गर्मी खा गए हैं भाई साहब। तो ये जो हर घटनाक्रम है भाई साहब एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ने के पहले हम अपने स्टूडेंट श्री नरेंद्र सिंह जी को बधाई देना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने Atmanirbhar Investor Course का जो एग्जाम होता है उसको बहुत अच्छे मार्क्स के साथ पास कर लिया है। हम श्री गुरु नानक देव जी महाराज से प्रार्थना करते हैं कि वो शेयर मार्केट में आपका मार्गदर्शन, आपकी सहायता करते रहें और श्री चार्ट महालक्ष्मी जी के मार्गदर्शन में आपका पैसा लगातार झमाझम तरीके से बनता रहे। अब दोस्तों ये चार्ट देख लीजिए और कच्चे तेल का लेवल देख लीजिए, सत्तर डॉलर के लेवल पे है भाई साहब। आज से एक साल पहले एक सौ बाईस पे था कच्चा तेल, आज जो है सत्तर पे आ गया है। ये है ऐतिहासिक गिरावट भैया, साल के न्यूनतम स्तर पे है भाई साहब ये कच्चा तेल। क्यों? अमेरिका में बैंक क्राइसिस अनफोल्ड हो रहा है, यूरोप में भी दिक्कत है, इसलिए ये कच्चा तेल नीचे आया है। अब भैया जी कच्चा तेल नीचे आया है तो आप और हम सब प्रार्थना कर रहे हैं कि पेट्रोल डीजल सस्ते हो जाएं। हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है। अगर ये सत्तर के नीचे कुछ दिनों तक रहता है तो पेट्रोल डीजल पक्के से सस्ते होंगे। और हम कह रहे हैं अगर ना भी हो तो भैया ओएमसीज पे आप फोकस कीजिए। ओएमसीज मतलब oil marketing companies, Hindustan Petroleum, BPCL, HPCL, IOCL. भैया जी कच्चा तेल सस्ता हो गया है तो उनकी बैलेंस शीट मजबूत होगी, बलवान होगी, प्रॉफिट बढ़ जाएगा। तो भले ही पेट्रोल डीजल सस्ता ना हो, कम से कम ओएमसीज का डिविडेंड तो आएगा ही आएगा। दोस्तों ध्यान दीजिए, ओएमसीज में, भारत पेट्रोलियम में हमारा निवेश है, आपको हम खरीदने बेचने की राय टिप अथवा रिकमेंडेशन नहीं दे रहे। हम आपसे ये बोल रहे हैं कि सिर्फ पेट्रोल डीजल के दाम सस्ते होंगे उससे आपको राहत मिलेगी, इस उम्मीद में आप मत बैठिए। इस घटनाक्रम को खेलने के दो तरीके हैं, एक तो ओएमसी चर्चा कर लिए, दूसरी वो कंपनियां जो कि कच्चे तेल का इस्तेमाल रॉ मटेरियल के रूप में करती हैं, जैसे कि पेंट बनाने वाली कंपनियां, उनके लिए भी ये पॉजिटिव घटनाक्रम है। मतलब चाहे पेट्रोल डीजल के दाम घटें अथवा ना घटें, दोनों ही स्थितियों में हमारी स्ट्रेटजी ऐसी होना चाहिए कि अपना पैसा पक्के से बने। उदाहरण के रूप में आप भी दे सकते हो, हमने जो है ओएमसीज में निवेश कर रखा है, साथ में ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज में भी निवेश कर रखा है, दोनों तरफ खेलते हैं हम। कच्चा तेल गिरे तो भैया यहाँ प्रॉफिट होगा, बढ़े तो यहाँ प्रॉफिट होगा, दोनों तरफ से भैया जी अपना गेम सेट आहे। इसी बीच भाई साहब अमेरिका से रिपोर्ट आ गई है कि साहब दो हज़ार सैंतालीस तक भारत जो है एनर्जी इंडिपेंडेंट हो जाएगा, सौर ऊर्जा पवन ऊर्जा का उत्पादन बहुत ज्यादा हो जाएगा। हमने कहा कि किसे बेवकूफ बना रहे हो इस फर्जी रिपोर्ट से। अरे भैया हमें गफलत नहीं है, भारत की ऊर्जा की जरूरत बढ़ रही है, इसलिए हमें सौर भी चाहिए, पवन भी चाहिए और क्रूड ऑयल भी चाहिए। क्रूड ऑयल की डिस्कवरी चालू रखिए, इसका उत्पादन बढ़ाना है, रिफाइनरी भी सेटअप होती रहना चाहिए भैया जी। हमें ऊर्जा बहुत मात्रा में चाहिए पड़ेगी, इसलिए ये सब फालतू की बातें हैं कि साहब सिर्फ सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी पे निवेश करो, ना ना ना, सबको संभालो भैया जी, तभी काम बनेगा भाई साहब। अब दोस्तों ये देख लीजिए, ये है अपना भारत और ये है भैया मोजाम्बिक। भारत सप्लाई कर रहा है रेलवे के डब्बे भाई साहब, जिन डब्बों को लोकोमोटिव खींचता है वो भी हमने भेजे हैं, जो डब्बे अपने आप दौड़ते हैं जिनमें खुद में मशीन लगी होती है वो भी सप्लाई करे हैं। अभी वीकेंड में ही चार डब्बे भेजे हैं। लेकिन भाई साहब ध्यान दीजिए, पूरा का पूरा अफ्रीका खाली पड़ा है, हमारे लिए एक्सपोर्ट की संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं। और भैया जी यही है मेक इन इंडिया, और कुछ नहीं है मेक इन इंडिया की सफलता। भगवान न जाने ये एक्सपर्ट लोग कहाँ मेक इन इंडिया की सफलता तलाशते फिरते हैं भैया जी। ये खबर तो मेरे घर में आती नहीं है, क्या बात है। इसी बीच भाई साहब क्या कहे थे ठाकुर, सऊदी अरब ब्रदरली रिलेशनशिप, भाईचारा है भैया, लेकिन भैया ने हाथ खड़े कर दिए भाई साहब, पैसा देने से मना कर दिया कि भैया जी ब्याज के बिना पैसा नहीं मिलेगा, ब्याज तो देना पड़ेगा भाई साहब। बेहतर होगा कि आप IMF से पैसा जुगाड़ लो। ये हालत किस देश की है? ये उसकी हालत है जो भैया जी बैठे बैठे पैसा कमा रहे हैं, इनको बिना काम किए जो है पैसा मिलता है। कच्चा तेल निकालने का काम इन्होंने अमेरिकी कंपनियों को दे रखा है, कोई काम करना पड़ता है इनको, फ्री पॉकेट में पैसा खड़ा होता है इनका, तो ये भी पैसा नहीं दे रहे पाकिस्तान को भैया जी। यही होता है कि भैया भिखारी ने मोल भाव ज्यादा नहीं करना चाहिए। लेकिन भैया जी अभी भी देखो आप, इतनी खराब हालत हो रखी है पाकिस्तान की, लेकिन इसके बावजूद भी भारत में खालिस्तानी मूवमेंट को भड़का रहे हैं, खुद को खाने के लाले पड़े हुए हैं, लेकिन लेकिन भारत की मौत की साजिश रचने वाला देश है। इसलिए भाई साहब पाकिस्तान से ज्यादा खतरनाक वो लोग हैं जो भारत में बैठ के पाकिस्तान की मदद करने की पैरवी करते हैं। इन्हीं लोगों से बचना है हमें जो भारत में पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा को हमेशा आगे बढ़ाते हैं। भाई साहब दो तीन दिन पहले ही चर्चा हो रही थी ना भारत में कि पाकिस्तान की मदद कर दो, कर लो मदद, कर लो मदद। जो लोग कहते हैं ना कि पाकिस्तान की मदद करो, हम तो कह रहे हैं इनको ही भेज दो पाकिस्तान। ये जो है पाकिस्तान में जाके वहीं मदद करें तो बहुत अच्छा है भैया, यहाँ बैठ के मदद जिन करो भैया, वहीं जाओ।
इसी बीच भाई साहब जी Amartya Sen साहब हैं, शकल तो आपने देखी होगी, अब आप काम भी देख लो। मतलब भैया नोटिस पे नोटिस जा रहे हैं लेकिन जवाब नहीं देंगे। क्या है भैया, विदेश हैं भैया, विदेश में बैठे हुए हैं ये। अब भैया विदेश में बैठना जरूरी है, फंडिंग तो वहीं से आती है ना भारत को तोड़ने की, भारत को गालियां देने की। हम तो आपसे कह रहे हैं भैया जी, आपको अमीर बनना है देश बेचो आप, आपको फेमस होना है देश को आप गालियां दो, बस देश को गालियां देंगे फेमस आप हो जाएंगे, देश को बेचेंगे अमीर आप अपने आप बन जाएंगे भाई साहब। तो इन्होंने यही सीक्रेट अपनाया हुआ था। अब आप देखिए Visva-Bharati यूनिवर्सिटी इनसे कह रही है कि भैया जी बताओ तो कि जमीन तुम्हारे पास है, तुम्हारी है कि नहीं है, कुछ तो बोलो। लेकिन भैया जी बोल नहीं रहे, तो उन्होंने अब नोटिस चिपका दिया इनके मुंह पे कि भैया जी या तो जवाब दो, नहीं तो हम तुम्हारे लिए ऑर्डर जारी कर रहे हैं कि जमीन खाली करो, निकल लो यहाँ से पतली गली से। तो ये दिक्कत है। इनका कहना है कि साहब हमें तो जमीन जो है हमने खरीदी थी, मतलब यूनिवर्सिटी के बीचों बीच जमीन खरीदी थी इनके पिताजी ने, ये भी रहेंगे, इनके आगे आने वाली वंशज भी रहेंगे वहां पे। ऐसा कैसे है भैया जी? यूनिवर्सिटी को समस्या है, समाधान है तो निकालिए उसको, कम से कम जवाब तो दो भैया। जवाब ना देना कौन सी समस्या का समाधान हो रहा है इससे? अब दोस्तों इतिहास आपको याद होगा इंदिरा गांधी का। इंदिरा गांधी के जमाने में खालिस्तानी मूवमेंट पैदा हुआ था, कहाँ पे? Punjab में। लेकिन भैया इंदिरा गांधी ने उस मूवमेंट को भस्मासुर बनने दिया। लेकिन मोदी सरकार वो नहीं कर रही है। मोदी सरकार क्या कर रही है? एक्शन ले रही है। देखो भैया मोदी साहब भी कह सकते थे कि भैया क्या करना हमें, केजरीवाल की समस्या है ये तो, आप पार्टी जाने, हमें क्या दिक्कत है, होने दो भैया जी, लॉ एंड ऑर्डर राज्य का विषय है। इस समस्या को टाल सकते थे वो ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार इंदिरा गांधी ने किया था। इंदिरा गांधी ने क्यों किया था? क्योंकि उनके लिए पार्टी का हित देश हित से बड़ा था, लेकिन मोदी साहब के लिए पार्टी के हित से देश हित ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए उन्होंने एक्शन लिया है। और जहां तक इन अमृतपाल सिंह का सवाल है तो भैया जी बहुत धमकियां वगैरह दे रहे थे, अब कहाँ हो भैया जी, कहाँ भग गए, देश में हो देश से बाहर चले गए, कुछ तो बताओ भैया जी, ऐसे कैसे काम चलेगा। अब दोस्तों Shaktikanta Das साहब नॉर्मली शांत रहते हैं, लेकिन इस बार गर्मी खा गए। बोले क्यों? बोले यार परेशान कर रखा है। बोले किन्ने? बोले ये जो पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर हैं जैसे कि गूगल पे, फोन पे, पेटीएम वगैरह यूपीआई करते हैं, तो उनका कहना है कि भाई साहब अगर कस्टमर के मोबाइल से पैसा गया और सामने वाले के यहाँ नहीं पहुंचा, पेमेंट प्रोसेसिंग दिखा रहा है, पैसे कट गए, कटे नहीं या पहुंच गए, पहुंच गए, सामने वाले ने कहा हमारे पास नहीं पहुंचे, तो अब डिस्प्यूट हो गया भैया जी, ये विवाद हो गया। अब इस विवाद को सुलझाने के लिए वो कस्टमर कहाँ जाए भैया जिसने आपके ऐप का इस्तेमाल किया? अरे भैया कोई तो सुनवाई होना चाहिए, कोई तो सिस्टम होना चाहिए, ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम होना चाहिए, कम से कम लोगों को अपनी बात रखने का मौका तो दो। लेकिन भैया सिस्टम अभी तक नहीं बनाया है, तो उन्होंने अभी कहा है चाबुक फटकार दिए, जल्दी से बनाओ, ऐसे काम नहीं चलेगा भाई साहब। दूसरा, ये स्टार्टअप भाई साहब जाने भैया कौन से जलवे में रहते हैं। सोचो आरबीआई गवर्नर बोल रहे कि साहब ये जो है कानूनों का पालन नहीं करते, मतलब तुम आसमान से उतर के आए हो, आपको इतनी सब सुविधाएं मिली हुई हैं भैया जी, लेकिन भाई साहब फिर भी जब शेयर मार्केट में आएंगे तो अनाप शनाप वैल्यूएशन पे आएंगे। आपको हम सच बता दें, अभी वही खबरें आई थी भैया, सेबी ने कई सारे आईपीओ के पेपर लौटा दिए, भगो यहाँ से, फालतू में काहे आ गए हो यहाँ, हराम का पैसा है जनता के पास जो आईपीओ लेके आ जाते हो, भगो यहाँ से, भगा दिया सबको। बहुत सही किया। हम तो कह रहे हैं ये सेबी वाले पहले जग जाते तो ये पेटीएम नायका वायका तो शेयर मार्केट का दरवाजे में घुसने नहीं दिया जाता इनको। बहुत अच्छा होता, जनता फंस गई ये बात अलग है, वो भी भैया देर से जगे हैं, बट there आए दुरुस्त आए। पॉइंट क्या है भैया जी कि हम भी स्टार्टअप का सपोर्ट करते हैं, लेकिन भैया जी जब आप अनाप शनाप दाम पे शेयर मार्केट में आते हो, जनता को बेवकूफ समझते हो, तो भैया जी हम जो है आपको बिल्कुल भी सांत्वना नहीं देंगे बुरे समय पे। आप जनता का हित रखोगे तो हम आपका हित रखेंगे। जो कंपनी अच्छा करती है उसका भैया समर्थन करती है। लेकिन भाई साहब अगर आप स्टार्टअप के नाम पर, न्यू एज बिजनेस के नाम पे जनता को बेवकूफ बनाने निकलोगे तो भैया जी ऐसा थोड़ी है कि हम जो है पैसा निकाल के आपको देते रहें और आप जो है उस पैसे को एड में बर्बाद करते रहो। ऐसा इतना भैया हराम की कमाई थोड़ी है अपने पास। अब दोस्तों आप में से कई लोगों ने फीडबैक दिया था कि हमारे मन में सवाल आते हैं, वो इकोनॉमिक्स से जुड़े हुए हो सकते हैं, ग्लोबल मार्केट से जुड़े हो सकते हैं, शेयर मार्केट से लेकर भी हो सकते हैं जुड़े हुए। तो उन सभी सवालों का व्यक्तिगत आपके जो सवाल हैं उनका जवाब देने के लिए हम ये नया प्रोग्राम लेके आए हैं। रविवार को शाम को आठ बजे हम ये सेशन आयोजित करते हैं। इस सेशन में जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो अपने सवालों का जवाब प्राप्त कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप जो है सेशन में, रविवार को होने वाले सेशन में सवाल पूछ पाएं और हम आपके जवाब दे पाएं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।